तो आज ना सुबह सुबह हम लोगों ने भाई यहाँ पे सांप देख लिया है। हम लोगों को ना आज भी सबसे नीचे वाले खेतों में जाना है घास काटने के लिए। सबसे पहले तो मैं दादाजी को बहुत बहुत धन्यवाद, दिल से धन्यवाद करती हूँ। <laughs> घास की कीमत क्या है? तो ये सवाल ना कई लोगों के मन में होगा। तू जंगली घास काटेली में गोरू चरूला। हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। चलिए जी, एक और वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। तो सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्ते। मेरा नाम है asha farswan और मैं हूँ उत्तराखंड में चमोली ज़िले के सोडुंगरी गाँव से। स्वागत करती हूँ आप सभी का आज की नई वीडियो में। आज के वीडियो की शुरुआत ना शिव मंदिर से हो रही है और आज भी हम लोग जा रहे हैं कमेड़ घास काटने के लिए। और आज सुबह सुबह ना इन लोगों ने सांप देख लिया। मैंने तो नहीं देखा, मैं पीछे से आ रही थी, लेकिन ये भाभी जी लोगों ने, ताई जी लोगों ने ना यहाँ बीच रास्ते में बड़ा सांप देख लिया है सुबह सुबह। और यहाँ धारे से ना अभी पानी भर रहे हैं, बाकी सांप की गप्पे लग रखी है क्योंकि इन लोगों ने सांप देखा ना आज पूरा दिन सांप की गप्पे लगेगी। तू भी
那面不巧的不巧的，俺干的店面就一点，
ये बे मैं तो पूरा थे। अब बे ये लिस्ट पे से गया था अब
हैं? वे सुबह सुबह दिखेला।
过完的是不是走？
शिव जी मंदिर अगल बगल देख तो नाग हो सको, नाग देवता की कृपा बनी रही। तरह से जा रहे हैं जैसे कि बुग्याल जा रहे होंगे। खूब ना बैग वगैरह भर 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 के पानी वगैरह, राशन पानी सब हमारा मांगे में जाता है। और आज ना मंजू भाभी लोगों का पलटा है और आज भी हम लोग ना कमेड़ में जा रहे हैं। और बाकी हमारे साथ ना आज ताई जी भी है और बाकी मंजू भाभी मैं और किरण बारी, तो कुल मिला के चार पलटियाँ हैं हम। और सुबह सुबह का मौसम ना काफ़ी सुहावना हो रखा है और हमारे गांव का खूबसूरत सा नज़ारा आप लोगों को दिख रहा होगा। आज ना हल्के हल्के बादल भी आए हुए हैं, लेकिन धूप ना काफ़ी तेज़ खिली हुई है। और बाकी हम लोग ना कमेड़ के लिए यहाँ से नीचे जाते हैं। ये रोड यहाँ से मूंगापुर सोरत गांव के लिए जाती है और इस साइड को थराली के लिए जाती है। तो हम लोग ना यहाँ से नीचे जा रहे हैं। बाकी यहाँ पे बाड़ भी लगा रखी है गायों के लिए, नहीं तो गाय ना घास चर देती है। और यहाँ पे इस वाले मांगे में ना भी घास नहीं काट रखी है। नीचे जाने वाले रास्ते ना यहाँ पे इस तरह से घास की वजह से बंद हो रखे हैं। ये वाला ना हमारा खेत है, तो कल हम यहाँ से घास बांध के लेके गए दो स्वेटे और आधा यहाँ पे रखा हुआ है। और बाकी इस साइड को ना हमारा अभी घास बांधना रह गया है। तो हम लोग ना नीचे साइड को जा रहे हैं घास काटने के लिए। आज भी ना मंजू भाभी का खेत जो है कि सबसे नीचे वाले बंजर में हम लोगों को आज घास काटना है, गदेरे के ऊपर साइड को। वैसे तो यहाँ भी खेत हैं मंजू भाभी के, लेकिन ना घास नीचे से काट के ऊपर की साइड को लेके आएंगे हम। सबसे पहले नीचे से काटेंगे और उसके बाद नीचे के खेत कट जाएंगे ना, तो उसी के बाद ऊपर आएंगे। बाकी यहाँ ना अभी तक धूप नहीं आ रखी है अच्छी तरह, हल्की हल्की धूप आई हुई है, अभी अच्छी छाया हो रखी है।
दोपहर के टाइम पे ना यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा धूप भी लगती है। चड़चड़ी वाली, चड़चड़ा वाला घाम जिसको बोलते हैं। और बाकी मेरे इससे पहले वाली वीडियो पे ना दादाजी का कमेंट आया था हमारे। दादाजी जो कि रोज़ वीडियो पे कमेंट करते हैं तो सबसे पहले तो मैं दादाजी को बहुत बहुत धन्यवाद, दिल से धन्यवाद करती हूँ। और दादाजी का कमेंट आया था कि पहले जब घास वगैरह बेचते थे वो तो बीस रुपये सेटा घास बिकता था। तो अब घास की कीमत क्या है? तो ये सवाल ना कई सारे लोगों के मन में होगा जो मतलब काफ़ी पहले गाँव से पलायन कर चुके हैं और भले ही आज वो बाहर हैं, लेकिन उन लोगों ने भी ना ये सारा काम किया हुआ है जो हम लोग आज कर रहे हैं, घास काटना, खेतों का काम। तो काम तो वही है जैसे पहले था। तो दादाजी का कमेंट आया था कि घास के स्वेटर की कीमत अब क्या है? तो अभी ना हमारे गाँव की बात करूँ मैं तो हमारे गाँव में अभी जो है कि सात सौ रुपया स्वेटा घास का है। एक स्वेटर घास की कीमत सात सौ रुपया है और घास और घी की कीमत ना एक साथ बढ़ती है। जैसे घी की कीमत भी बढ़ेगी तो घास की कीमत भी बढ़ेगी। तो सात सौ रुपये किलो के हिसाब से घी भी बिक रहा है और सात सौ रुपये स्वेटा के हिसाब से घास भी बिकती है। तो अगर हम लोग कटी हुई घास खरीदते हैं ना तो उसका हम सात सौ रुपये स्वेटा खरीदते हैं। और अगर हम ये मांगे वगैरह काटने के लिए लेते हैं, खरीदते हैं तो उसका तो जिस हिसाब से घास होती है, अपना काटने का किराया विराया लगा लोगों के, क्योंकि हमारी भी मेहनत लगती है तो उस हिसाब से उसके पैसे देते हैं। तो मैं ये ना अपने गाँव की बात बता रही हूँ, जो हमारे गाँव में है, अब बाकी हो सकता है बाकी गाँव में अलग अलग रेट हो घास का तो इस तरह से अभी ये है। अभी हम यहाँ पे मांगे में पहुँच चुके हैं और यहीं से मांगे की शुरुआत भी हो रही है। बाकी ये लास्ट वाला खेत है, इससे नीचे कुछ नहीं है, बस जंगल है। घने घने पेड़ पौधे हैं और यहाँ ना रिंगाल भी काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होता है। तो इससे नीचे ना उधर साइड को गदेरा भी दिख रहा है और रिंगाल हरी घास वगैरह यहाँ पे खूब होता है। तो कुछ लोग ना बाद में सर्दियों के टाइम पे यहाँ पे घास के लिए भी आते हैं और यहाँ ना बड़े बड़े पेड़ पौधे हैं और अभी ना काफ़ी अच्छी छाया भी हो रखी है। तो घास काटने से पहले ना जैसे हम लोग मांगे में आए और सबसे पहले जो छावा होता है ना वो उसको कहते हैं कि हाथ लगाओ। तो पहले एक मंत्र बोला जाता था, हालाँकि हम नहीं बोलते, लेकिन ये ताई जी लोग बोल रहे हैं कि अवा मावा छवा।
हाँ
अवा मावा हा है छवा मिया ब्यारा ख है सबयारा तो इनका कुछ बोल नहीं नहीं उन पर। अवा अवा मावा छवा।
बिया
छ छ छब्यारा घर जाए जल्दी।
इस साइड को पूरा घास काटने के बाद अभी यहाँ से नीचे जा रहे हैं। यहाँ ना बहुत बड़ा गधेरा भी है और भूल हो रखा है यहाँ बहुत ज़्यादा। किरण बारी जा रही है बाटा बनाते हुए। किरण भलका हाँ। यहाँ रिंगाल भी बहुत ज़्यादा हो रखा है, ये देखो।
निंगाल है बिंगाल है।
रिंगाल भी है, भिंगाल भी है, लेकिन यहाँ जाने में डर भी लग रही है। नीचे बड़ी बड़ी झाड़ियाँ हो रखी है। इन झाड़ियों के अंदर से यहाँ पे वैसे थोड़ा सा घास है, लेकिन लोभ लालच ना बहुत बुरी चीज़ है। दो पुए भी होंगे तो छोड़ना नहीं है उसको, भले ही डर लगे या कुछ भी हो। तू जंगल घास काटेली मैं गोरू चरूला,
तो पानी
पानी भरी लेली मी खाणो बनूला। ये जंगल घास काटण्या भालू भी अख होला,
जो भी होला रोला सभी खाते
ये हल्ला सार के रोला।
सभी खाते रोला। जो भी होला देख लेला सभी खाते रोला।
यहाँ के सारे घास का ना हमने इस तरह से पुए बाँध रखे हैं और सुखाने के लिए ना खेत में लेके जा रहे हैं, नहीं तो वहाँ कौन जाएगा मंजू भाभी का बांधने के लिए, है ना मंजू भाभी?
नहीं तो दो लाख
नहीं तो डर लगे तो साड़ी। कुछ घास की ना हमने इस तरह से पुजंगे बना रखे हैं और उस साइड का जो घास था वो हमने सुखाने के लिए डाल रखा है। और ये हम गदेरे से लेके आए हैं, जिसका अभी पुजुंगा बन रहा है। गदेरे से मतलब इस वाले भूड़ से लेके आ रहे हैं उसको।
ताई जी फूल बाँध रही है।
ताई जी पुली बना रही हैं।
शीशा वाली साड़ी लगा रही है।
शीशा वाली साड़ी आ जाता है भैरवा।
शीशा वाली साड़ी लगा रही है।
और रोटी पानी वगैरह ना हम लोगों ने यहाँ पे रखा हुआ है। बाकी हमने ये वाला खेत ना पूरा काट दिया जितना भी मंजू भाभी लोगों का था वहाँ तक। तो अभी ना हम लोग यहाँ पे चाय पी रहे हैं। अब बाकी सिंदारा से चाची जी लोग भी आए हुए हैं हमारे ऊपर वाले खेत में, वो लोग भी घास काट रहे थे। तो यहाँ पे चाय पीने के बाद ना उसके बाद हम ऊपर एक और खेत है मंजू भाभी लोगों का, तो ऊपर वाला खेत हम लोग घास काटेंगे। फिलहाल पीते हैं यहाँ पे गर्मा गर्म चाय। और चाय पीने के बाद हम जा रहे हैं ऊपर वाले खेत में। चलिए जी चलते हैं। या खेत बाद दूसर खेत, दूसर खेत बाद तीसर खेत, बस आजकल खेत खेत घूमने मांग मांगो। और अभी ना हम लोग इस वाले खेत में घास काट रहे हैं, इसमें ढेर सारे कुमार हो रखे हैं इस तरह के, तो ये सारे कपड़ों पे चिपक जाते हैं। तो खूब सारे हो रखे हैं, पहले इनको काटना पड़ेगा और उसके बाद काटना पड़ेगा यहाँ घास। बाकी यहाँ अखरोट के पेड़ के नीचे हमने रोटी वगैरह रख दी है। इस अखरोट के पेड़ पे ना पिछले साल तक हम अखरोट खाते थे, झड़े होते थे नीचे, लेकिन इस बार इस पे अखरोट नहीं लग रखे। कतिला कुमार
लो।
ये देखो भाई शहर पूरा खराब है रानी गोरठ, कोई बात नहीं।
ये ना हुन। तो किरण ना पहले इस तरह से यहाँ पे कुमर के पौधों को अलग कर रही है घास से। खूब सारे हो रखे इसमें, ये देखो। और इस वाले खेत का भी ना पूरा घास हम लोगों ने काट दिया है, यहाँ पे पुजुंगे बना रखे हैं। और अभी टाइम भी करीब ढाई बज चुके हैं, अब रोटी खाते हैं और उसके बाद ना ऊपर वाले खेतों में हम लोगों को घास काटने के लिए जाना है। चलिए जी, रोटी खाने के बाद ना हम, अब हम लोग ऊपर वाले खेतों में जा रहे हैं घास काटने के लिए। और बाकी आज मौसम भी खराब हो रहा है, यानी कि बादल आए हुए हैं, आसमान में काले काले बादल छाए हुए हैं। तो बारिश भी हो सकती है या नहीं हो सकती है, इसका तो पता नहीं, लेकिन बादल आए हुए हैं। यहाँ पे इस मेहल के पेड़ पे खूब सारे मेहल तो लगे हुए हैं, पत्ते एक भी नहीं है, लेकिन साथ में फूल भी खिले हुए हैं। ये कौन सा मौसम चल रहा है भाई? फूल भी फल भी एक साथ आ रखे हैं इस पे। क्या भगत आयो यो जमाना खराब। तो चलिए जी, अब ना ये वाला खेत काटना है। तो ये खेत भी काफ़ी बड़ा है मंजू भाभी का, वहाँ से लेके और यहाँ से ओ उधर तक और ऊपर यो माथा भी तो मरे है वो तो यो जाति बची सब मंजू बोगो बची क्या।
मेरा मुलुक चल घूमिएली जीवन की सार जानी लेली। मेरो
तो अभी ना हम लोग भारे लगा के आधे रास्ते आ चुके हैं। तो नीचे से खेतों से ना हम जल्दी जल्दी में निकले आज, क्योंकि थोड़ी सी देर हो गई थी और हमने सोचा कहीं यहाँ यही अंधेरा ना हो जाए। वैसे अभी हम लोग कमेड़ में ही हैं, लेकिन नीचे खेतों से ऊपर आ चुके हैं। अब यहाँ से सीधे चढ़ाई चढ़ के हम लोगों को घर जाना है। बाकी मंजू भाभी ना सेटा पे लेके जा रही घास और किरण और मैं भारे पे, और ताई जी भी भारे पे लेके जा रही है। लेकिन ताई जी ना हमसे पहले निकल गई थी खेतों से ऊपर, तो ताई जी ऊपर डीप तक पहुंच गई होगी।
मेरा मुलुक चल घूमिएली जीवन की।